यह तेरे बाप को चैन नहीं है अब बातरूम में बैठके पपची गें नाए जाओ अरे यार मम्मी पपची जाए फाड मैं इधर तो हमारी सेटिंग का फोन आने बाला होईगा और पापा बातरूम में फोन लेके बैटे हैं हमारा अरे रिवाईब देओ यार्नो गुफ अर्य manuscript और सरमा जी या सुनले हो लूटन में लगे यौ तुम मैं तो गता ही अर्य सरमा तेरी नानी कोतिया माने सारे रिवाईब दैज हाई रे मरी गयर तेरी सर्मा तेरी तुझे हम चुड़े ही ना हाई दया रे मरी गयर आज थे भगबान बचाए ले और दस रुपिया का प्रसाज चड़ाएंगे यह ससुरा इतनी रात को टेटनी के मोवाइल में किसकी कोल आ गई हलो कौन बोल लो है अरे हम बोल रहे कौन बोल नहीं हो अरे हम बोल रहे तुम्हारी चम्मक चलो हमारी चम्मक चलो मतलब क्या है आपका यह आपकी किस प्रकार की मंसा है कता ही लूल आदमियो पहचान भी नहीं पाते हो यार और पहचानने वाली बात नहीं भाया हम तुम्हे पुम्हें बात करने के लिए बातरूम ही मिलता है। बेगर जराद नी रात को तुम किससे बात कर रहा है हो। जानू यार तुमको पब जी खेलने से फुरसत ही नहीं मिलती है। यह नहीं होता है मेरे से टाइम निकाल कर दो-चार बात ही कर लो। अरे चटनी की अम्मा यार हम पब जी खेल लायते उसी वक्त कौल आई गई इसकी पता नहीं कौन है। यह तो कोई लड़की बोल ले ही है। मतलब तुम या बातरूम में लड़की बाजी गंडे आते हो। अरा देखा चटनी की अम्मा हम म्स कमारे साथ बेवफाय नहीं कर सकते हैं। यहर नहीं वू पएक तुम्हारी हिंत कैसे होई मुस से बेवफाय करने की तो मैं तो मैं छोड़ूंगी नहीं। ये लो तुम। अरि.. मर जाएंगे ? जो आवद रखुडियों मत, अरावई ओसा.. उसासी दोपके कदए भील के लोकुलियत सिफे लिए